महागामा बड़ी दुर्गा मा के विसरजन के दौरान तालाब में डूप कर एक 23 वर्षी यूवक की मौत हो गई यूवक महागामा के राधा कृष्ण कली निवासी विस्नु नारायन साह का फुत्र अजीत साह बताया जा रहा है जैसा कि लोग बताते हैं कि तालाब काफी गहरा है और किनारे पर ही करीब 15 फुट गहरी है जिसके कारण यूवक विसरजन के दौरान डूप गया लोग बताते हैं कि उसके डूपने की खबर किसी को नहीं पता चली विसरजन के बाद जब अजीत घर नहीं पहुचा तो परीजन परेसान होने लगे तब जाकर ये पूछताच के दौरान पता चला कि विसरजन के दौरान वो पानी में उतरा था तब जाकर ग्रामनो के दौरा तालाब में उतर कर अजीत को बहुत ढूंडा गया लेकिन वो नहीं मिला आज सुबह उसकी लास पानी के उपर तैडने लगी ये दृस से देख आसपास की अलाके में संसनी फैल गई तालाब सेजीत के लास को निकाला गया लास को देखती घर में परिजनों का रो रोकर पुरा हाल हो गया